भारत में जिस तरहे दिन पर दिन जनसंख्या बढ़ती जा रही है उसी तरहे यहां पर मधुमे यानि की शुगर की पिड़ितों की संख्या भी लगतार बढ़ रही है ऐसे लोग शक्कर की बजाए शुगर फ्री का इस्तमाल करते हैं जबकि ये लंबे समय तक उप्योग करने पर स्वास्त के लिए काफी नुकसान दाया है मधुमे पिड़ितों के लिए उम्मीद की केरन लेकर आया है इस्टीविया को मीठी तुलसी भी कहा जाता है पूर्व में स्टीविया की पत्तों में हलकी कड़वाहट होती थी लेकिन कृशी वैज्ञानिकों ने स्टीविया की ऐसी प्रजादी का इजात कर लिया है जो कड़वाहट रहित होती है इस्टीविया शक्कर से भी 30 गुना जादा मीठी होती है बस्तर की वादियों में इस्टीविया की इस पौधे की फसन लगाई जा रही है जी हाँ इस्टीविया का यहाँ जैविक तरीके से उत्पादन किया जा रहा है और केंद्र सरकार की संस्था CSIR ने कोंडा गाउं की मा दंतेश्वरी हर्बल फॉर्म और रिसर्च सेंटर के साथ यहाँ इस्टीविया की खेती के लिए शोध का करार किया है कोंडा गाउं में अगले एक वर्ष के भीतर इस्टीविया के शकर का कारखाना भी खुलने जा रहा है इस समय आप 36 गड़ के बस्तर जिले के कोंडा गाउं के इस्टीविया जाने की मिठी तुलसी के फार पे खड़े है और यहां पर भारत के फर्वोच सीव शोध संस्तान सेस आयार आई एक बीटी के स्वयोग से कड़वाहट रहित इस्टीविया की खेती की जा रही है जैसा की आप देखरे हैं पीछे जो इस्टीविया लगी हुई उसके बारे में बताना चाहूंगा सामानेता जो इस्टीविया की पत्य होती कि रहें इत्ही में इतनी बड़ी होती है is शाधायन तुलसी के पत्न जिर्शी और यहां जो श्तीविया लगी है अगर आप देखेंगे तो उसका जो आकार है लगभग 10-15 गुणा ज्यादा बड़ा है अगर इस तो हम नापेंगे तो आप देखेंगे कि तकरीबं चार इंच के आसपास बड़ी पत्तियां और इस टीविया की खेती में लाबदैक्ता कि अगर हम बात करते हैं तो दारोमद दो चीज़ पे रहता है एक तूसकी मिठास और मिठास से ज्यादा उसमें कड़वाट किसी तरह की नहीं हो दूसरी पत्तियों की मात्रा तो पत्तियों की मात्रा के दिश्टिकोंड से कि यह थाई टन प्रती एकड़ एक और अवसत उत्पादम देती है और यह पूरी तरह से कड़वाट रहित है और इसकी पत्तियां सक्कर से तीस गुना ज्यादा मिठी हैं तीस गुना मिठी होने के बावजूद यह जीरो कैलोरी होने के कारण डियपटिट के मरीजों के लिए यह एक तरह से वर्दान है और इससे सक्कर भी बनती है और इससे लिक्विट एक्स्टेक्ट भी बनता है जो कि आधी बून अगर डाल हैं तो एक चाय के कप के लिए पर्याप्त है तो हम इसके लिक्विट और इसी शक्कर दोनों का कार खाना यहीं कोंड़ागाओं में डालने जा रहे हैं इसके लिए इसी 2018 के चार मई को इस्थल निरिक्षण हो गया टांस्थार्मर लग गये हैं बांडी हो गई है जल्क्य और दस मेहने कंदर यह यूनिट काम करने लगेगी जिससे तकरीबां 2000 के सानों को सीधे सीधे रोजगार मिल पाएगा और 36 गड़ के अन्य जगहों में जैसे बलोदा बजार और महाश्रमुंद में भी इसकी योजना का फुरुआत्व करने जा रहे हैं हमने च्ट्रीव ग आएंगी जो कई अन्य फ़स्तों पर उन्होंने प्रयोक्तिया हुआ है और हम देखेंगे कि वहां पर भी इसकी अच्छी फ़सल किसान दे पाएंगे